नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस चैनल के इस वीडियो पे। और आज के इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं porter governor. porter governor का हम डायग्राम पहले समझते हैं। हमने porter गवर्नर का राइट साइड का भाग लिया है और लेफ्ट साइड को हमने छोड़ दिया है और इससे हम आगे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, ये एक हमारी इसमें एक गेंद है, एक गेंद मान सकते हैं या कुछ भी एक गोल सा हमने वेट वाला गोल कुछ भी डाल लगा रखा है। इसमें ये जो है, इसमें एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है क्योंकि ये चारों ये घूमती है और घूमने के कारण इसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। और साथ ही इसमें ये, इसमें वेट भी है इस, इसमें तो इसमें हम वेट जो होगा वो एम जी होगा क्योंकि मास इंटू ग्रेविटी होगा, क्योंकि ग्रेविटी भी इसको कुछ अपनी तरफ आकर्षित कर रही होगी। यहाँ पे अल्फा एंगल है और इसमें ये बीटा एंगल है। और आगे हम इसमें समझते हैं, आगे इसमें देखिए कि हमने बस ये जो बी, जहाँ पे हमारा बी पॉइंट है, इसको हमने थोड़ा सा और आगे बढ़ा दिया, आई, आई तक बढ़ा दिया है और एम जी को थोड़ा और बढ़ा के एम तक कर दिया, खींच दिया है। और ये सी पॉइंट है ही हमारा। आगे समझिए, इसमें देखिए by taking movement about I point, I point के अबाउट हम सबको सॉल्व करेंगे तो हम बस देखते रहिए। F C into B M हो गया, F C into B M क्यों? क्योंकि एफ सी जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इस तरफ लग रहा है, इसके परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है वो हमारा बी एम है यहाँ पे, और जो हमारा एम जी फोर्स मतलब वेट जो लग रहा था उस, उसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है I am है, इसलिए हमने M G into I M लिख दिया है। और आगे चल के देखिए तो एम जी बाई टू, क्योंकि यहाँ पे हम ये जो एक गवर्नर है उसके दो पार्ट होते हैं, इसलिए यहाँ पर जो हम आधा लिए हैं पार्ट, तो इसका जो अ, अ, हमारा वेट होगा उसका एम जी बाई टू से हम डिनोट कर, करेंगे। तो M G by two into I C, क्योंकि आई सी यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है ये हमारी इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो आई सी है, तो हमने आई सी लिख दिया है। आई सी यहाँ पे दो पार्टों में डिवाइड हो जाता है, तो I am plus M C लिख, अगले स्टेप में हम I am plus M C लिख देंगे आई सी को, और उसमें कोई चेंजेस, चेंजेस नहीं करेंगे। एफ सी यहाँ पे जो बी एम है उसको हम इस तरफ डिवाइड कर देंगे सब में, और ये कुछ इस तरह बन जाएगा। आगे देखिए कि यहाँ पर एफ सी है, F C is equal to यहाँ पे I am upon B M है, I am upon B M. तो देखिए एक बार ये भी देखिए, ये अल्फा है, ये बीटा है, और इस ये इससे हम ट्रिग्नोमेट्री से हम जानते हैं ये भी अल्फा होगा और ये यहाँ पे जेड बन रहा है, इसका मतलब ये हमारा बीटा होगा, ठीक है। तो ये हमारा I M upon B M क्या होगा हमारा I M upon B M, मतलब ये हमारा ये अल्फ़ा यहाँ पर है तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगी हमारा, ये हो गया हमारा लंब, मतलब आ, आ, लंब होगी और ये हमारी बेस होगी। तो लंब बटे आधार होता है हमारा टेन थीटा, तो टेन अल्फ़ा यहाँ पे अल्फ़ा है एंगल, तो इसलिए हमने यहाँ पर लिख दिया है टेन अल्फ़ा। और यहाँ पर देखिए ये I M upon B M वही चीज़ ये है, तो इसको हम टेन अल्फ़ा लिख दिए हैं। और M C upon, M C upon B M, M C upon B M, क्योंकि ये है हमारा बी, बी एंगल और ये एम सी है, ये आधार लंब है और ये आधार है, तो इसका मतलब हमने ये होगा हमारा टेन बीटा, तो टेन बीटा यहाँ पे लिख दिया हमने। आगे देखिए एफ सी हम जानते हैं, F C is equal to होता है, is equal to होता है स्मॉल एम ओमेगा स्क्वायर और आर। तो वही हमने ये फॉर्मूला हमने हमारे पिछली वीडियो में हमने बनाया है, तो इसलिए हम इसको बस यहाँ पे पुट कर देंगे एफ सी की जगह। यहाँ पे देखिए M G into tan alpha one plus, क्योंकि हमने कॉमन ले लिया है M tan M G tan alpha tan M G M G tan tan alpha लेने पे, कॉमन लेने पे यहाँ पे एक बचेगा, एम जी बाई टू है, ये ऐसे कैसे ही रहेगा। टेन अल्फा बाई वन इसमें क्योंकि अल्फा हमने टेन अल्फा कॉमन लिया है, तो यहाँ पे वन प्लस से tan alpha upon tan tan beta upon tan alpha हो जाएगा।